गुड मार्निंग आल आफ यो जास फोर सोशाल का टेस्ट पेपर यह फ्रॉम चेप्टर वन टू टू यानि चेप्टर एक से दो तक जो मैं पढ़ाया हूँ इसी चेप्टर से कुईश्चन मैं बनाया हूँ यह आपका एक टेस्ट पेपर है इसको आपको राइट करना और यह में answer the following question पहला question है why are the हिमाले आज called the northern wall of India यानि हिमाले को क्यों भारत का उतरी दिवार बोला जाता है इसके बारे में आपको राइट करना है who was the first woman to climb Mount Everest यानि वह अब इसकी कौन पहली महिला है जिसने Mount Everest पर चड़ने का काम किया था उसको आपका उसको उसके बारे में लिखना है उसका नेम लिखना है और नेम आल आप आप आवर नेवरिंग कंट्रीज जितने भी भारत से जो रिले उसे बाउंडरी से जो रिलेट हमारे बडोसी देश है इन सारे बडोसी देशों की नाम लिखना है वाट डू यू मीन बाई एक कॉंटिनेंट्स यानि महादीप क्या है किस तरह का जो है लेंड माउस होता है जिसको हम महादीप के रूप में जानते हैं इसके बारे में question फूर लिखना है आप देखेंगे right, true or false, true or false में इंडिया is located in northern part of Asia, true है तो T भरेंगे, F है तो F भरेंगे second on the basis of size, Australia is bigger than India, true or false, जो है वो भरना है there are 29 state and 8 union territory state in India, तो आप जो true है, true भरेंगे, false है तो false fill in the blank, India is a part of continent, यानि कि किस continent का part है भारत, यह fill in the blank भरना है India is the most populous country in the second, यानि कि भारत भी सुका किस अस्थान पे जन संक्या के दिरिश्ट से है first है, कि second है, उसके बाद है, space is the most populous state of our country हमारा कौन सा ऐसा state है भारत में, जो populous यानि जन संक्या के दिरिश्ट से सबसे बड़ा राज है उस state का नेम आपको भरना है, जो नाम आपको right लगेगा, उसको आप फिल अप करेंगे बिटा उसके बाद right three example for each, यानि सबका आपको तीन example देना है हिमालयास peak, यानि कि जो हिमालयास के जो सिखर हैं, इन सिखर का नेम लिखना है first, second, third, the person to climb the Mount Everest, यानि Mount Everest पर चड़ने वाले तीन ऐसे person, तीन ऐसे बेक्तियों का नाम लिखना है तो इस तरह से या class four का, जो है पुरा या social है, और या test paper है इस test paper को पुरा आप solve करेंगे, इसको right करेंगे, और फिर इसके बारे में आप learn करेंगे Thank you, that's all